nebula maths के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि परफेक्ट नंबर या complete number या ideal number क्या होते हैं। तो ऐसे नंबर जिनके उचित विभाजकों अर्थात प्रॉपर डिवाइजर्स का योग उस संख्या के बराबर होता है, तो ऐसी संख्याओं को ही हम perfect number, complete number, ideal number, परिपूर्ण संख्या या आदर्श संख्या कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम छह को देखें तो छह किन किन संख्याओं से विभाजित होगा? कोई भी नंबर एक से तो विभाजित होगा ही, तो छह का पहला विभाजक तो एक हुआ, दूसरा विभाजक दो हुआ, तीसरा विभाजक तीन हुआ और चौथा विभाजक खुद छह होगा। कोई भी नंबर एक से और स्वयं से जरूर विभाजित होता है। ये तो हुए छह के सभी विभाजक, लेकिन किसी संख्या के उचित विभाजक या प्रॉपर डिवाइजर का मतलब ये होता है कि विभाजकों के लिस्ट में वो खुद स्वयं का नंबर शामिल नहीं रहेगा। यानी छह के प्रॉपर डिवाइजर हुए एक, दो और तीन। अब इन प्रॉपर डिवाइजर्स का योग थोड़ा हम देख लें तो मालूम चलेगा कि छह यानी कि खुद ये नंबर आ जा रहा है। ऐसे ही नंबर को बोलते हैं परफेक्ट नंबर, complete number या ideal number, यानी कि छह एक कंप्लीट या परफेक्ट नंबर है। अगला परफेक्ट नंबर 28 होता है। 28 के यदि हम प्रॉपर डिवाइजर्स को देखें तो मालूम चलेगा कि 28 विभाजित होगा एक से, फिर विभाजित होगा दो से, फिर विभाजित होगा चार से, अगला डिवाइजर इसका सात होगा और अगला प्रॉपर डिवाइजर चौदह होगा। 28 28 से भी विभाजित होगा लेकिन उसको शामिल नहीं करेंगे। अब 28 के प्रॉपर डिवाइजर्स को यदि हम आपस में जोड़ें तो इनका सम आएगा खुद 28। देख लीजिए ये, अर्थात 28 भी एक परफेक्ट नंबर या complete number है। उम्मीद है कि आपको परफेक्ट नंबर की जानकारी हो गई होगी। अब आपके सामने बोर्ड पे शुरू के पांच परफेक्ट नंबर की लिस्ट दी गई है, आप इसे देख लीजिए।